हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का welcome and स्वागत है। CTET admit card big breaking news क्या है? पहली बात तो सभी छात्रों के Admit Card जारी नहीं होंगे। अगर आप लोगों ने फीस पेमेंट कर दी है फिर भी आपके Admit Card जारी नहीं होंगे काफ़ी छात्रों के। इस Video के नीचे कमेंट में कुछ छात्र लिखेंगे फेक न्यूज है, फर्जी न्यूज है, खबर फर्जी है, उन लोगों के लिए ये Video बिल्कुल भी नहीं है, वो Video यहीं से छोड़ के जा सकते हैं। सबसे पहले उन छात्र छात्राओं के लिए जिन्होंने सीटेट का फॉर्म अप्लाई किया है किसी कैफ़े से या फिर ऐसी जगह से जहां पर उन्होंने अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दर्ज नहीं कराई है, वो छात्र जाकर आज लास्ट दिन है आप लोगों के लिए, तो वहां पर जाकर आप लोग अपना यूज़र नेम और पासवर्ड जो कि आप लोगों ने मिला होगा, आप लोगों के पास होगा, उस यूज़र नेम और पासवर्ड को आप लोग नोट कर लीजिए और अपने मोबाइल पे लॉगिन करके देख लीजिएगा यूज़र नेम और पासवर्ड को, जिससे कि आप अपने फॉर्म में फाइनल सबमिशन करने के बाद जो आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड है उससे अपने फॉर्म को एक बार लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद उस फॉर्म में जाकर देख लीजिए जहां पर इमेज आपकी अपलोड इमेज का ऑप्शन है, वहां पर आप जाकर देखेंगे। अगर आपकी इमेज को रिजेक्ट कर दिया गया है सीटेट की तरफ से तो फिर आप दोबारा इमेज अपलोड कीजिएगा। पहला सवाल काफ़ी छात्र छात्राओं का था कि इमेज अगर हम लोगों ने अपलोड कर दी है फिर भी अभी तक एडमिन अप्रूवल नहीं मिला, तो आप लोगों को इमेज अप्रूव कराने के लिए पहली बात तो आप अपनी एक नई जो इमेज है वो सही तरीके से खिंची होनी चाहिए, बैकग्राउंड किसी प्रकार के टोपी या किसी ऐसी चीज़ों के साथ नहीं खिंची होनी चाहिए, यानी कि साफ़ सुथरी इमेज होनी चाहिए। उसके बाद आप लोगों को एक डायमेंशन जो कि सीबीएसई ने ऑलरेडी जारी किया है कि आपकी किस डायमेंशन में आपकी फ़ोटो होनी चाहिए, अगर उस डायमेंशन में आप अपनी फ़ोटो को क्रॉप कराइए, क्रॉप करवा कर फिर उसको अपलोड करिएगा, साथ में सिग्नेचर अपलोड करना ना भूलें। तो फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों को एक साथ अपलोड कीजिए। जिन छात्र छात्राओं के मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस उन्होंने अपने दर्ज नहीं कराए, उसके बाद जो छात्र छात्राओं ने अपने मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस दर्ज कराए हैं, अगर उनके पास इस प्रकार का एरर मैसेज आता है कि आप अपने साइन और फोटो को अपलोड कीजिए और उसके बाद आप लोग जाके अपलोड करते हैं तो उसमें एरर का मैसेज आ रहा होगा काफ़ी छात्र छात्राओं के पास जो कि अपलोड करते वक्त दिख रहा होगा, तो वो लोग क्या करेंगे कि अपने फ़ोटो को जाकर दोबारा से सही तरीके से दूसरी फ़ोटो जो पहले लगाई थी उसको बदलकर दूसरी नई फ़ोटो को आप अपनी खिंचवा कर वहाँ पे लगवा सकते हैं उस डायमेंशन में जो कि उनका एक्यूरेट डायमेंशन का जो डाटा उन्होंने दिया हुआ है। अब उसके अलावा जल्द देख जो लोग ये सारे काम नहीं करते हैं तो उसके बाद 9 तारीख यानी आज के बाद आपके कोई भी फॉर्म में फ़ोटो को लेकर सीबीएसई की तरफ से कोई सुनवाई नहीं होने वाली। अगर सीबीएसई ने आपके फॉर्म में आपके फ़ोटो और सिग्नेचर को रिजेक्ट कर दिया है सारी चीज़ें सही करने के बाद भी, यानी कि आप लोगों ने फॉर्म फिल कर दिया, फीस जमा कर दी और आराम से बैठे हैं, तो अगर आप लोगों की सारी चीज़ें सही थी उसके बाद आप लोगों के पास मैसेज आता है और फ़ोटो और साइन अपलोड नहीं करते तो आपका Admit Card जारी नहीं होगा। पिछले वर्ष कई ऐसे छात्र थे जिनके Admit Card नहीं जारी किए गए थे, उसके लिए आप लोगों को ये सारे काम करने होंगे।
उसके साथ ही आपको बता दें सीटेट के Admit Card जैसे ही ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी उसके बाद आपके एक हफ्ते एक हफ्ते के अंदर हो सकता है या अगले हफ्ते आप लोगों के Admit Card आपके हाथ में हो, क्योंकि परीक्षाएं दिसंबर में आयोजित होंगी, ये निर्धारित है। और लगभग सीबीएसई ने ऑफिशियल तौर पर पहले ही अपनी नोटिफिकेशन में दो बार बता चुका है जो उसने प्रेस विज्ञप्ति जारी की थी। तो आप लोगों की जो चीज़ें थी, डाउट थे, उम्मीद है क्लियर हो गए होंगे। तो फोटो को लेकर, तो फोटो के लिए आप लोग सही डायमेंशन में अपलोड करें, सिग्नेचर अपलोड करें, और अगर यूजर नेम पासवर्ड नहीं है तो लेकर अपने लॉगिन फॉर्म को जरूर एक बार चेक कर लें। अगर आप लोगों ने किसी कैफ़े के माध्यम से ये चीज़ें अपलोड करवाई हैं, किसी दूसरे स्थान से, ऐसी जगह से आप लोगों ने ये फॉर्म फिल करवाया है जहां से आपके पास उसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, क्योंकि आप लोगों के Admit Card अगर डाउनलोड करते वक्त आपके पास यूजर नेम और पासवर्ड नहीं होगा तो आपके Admit Card फिर भी आप लोग डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए आपके पास यूजर नेम और पासवर्ड का होना आवश्यक है। तो आप सभी लोग अपना यूजर नेम और पासवर्ड एक कहीं सुरक्षित जगह पर लिख कर रख लें, क्योंकि Admit Card डाउनलोड करते वक्त उसके बाद भी आपको यूजर नेम और पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी। उम्मीद है आप चीज़ें समझ गए होंगे। चलिए इस Video में।